संदू दिल्ली आज तक शिवराज के राज्य मद्रप्रदेश के खन्वा में कोबड के खलाफ जंग कुछ अस तरीके से लड़ी जा रही है कोरुणा मरीजों के लिए लाई गई अमूलेंस बंद हो गई और धक्का लगाने को मजबूर हो गए वनमंत्री विजशा विजशा खन्वा और बुर्हानपुर जिले के कोबड प्रभारी है दोनों जलों के लिए उन्होंने चार चार एसी एमूलेंस की मांग की थी मंत्री जी को बताया गया कि आप चार एमूलेंस की राय पर ले लिजे और दो सरकार की तरफ से आपको भीज़ दी जाएंगी लेकिन जब एंबुलेंस आई तो मंतरी जी का मूड खराब हो गया नहीं ऐसी एंबुलेंस का वाइदा किया था और मिली खटारा एंबुलेंस मंतरी जी को एंबुलेंस हटाने के लिए खुद धक्का लगाना पड़ा मैं बाहर आया और मैंने देखा कि नई एम्बूलेंस नहीं थी और जो एम्बूलेंस दी गई थी या फीता काट के लवा बांथ करके जो उद्गाटन के लिए एम्बूलेंस खड़ी थी वह इस काविल भी नहीं थी कि हम उसको जनता को लोकारपीत करें कि खटारा एम्बूलेंस दो हजार पांच में जो मोडल बंद हो चुका था और जब मैंने ड्राइबर को कहा कि आप इसको स्टार्ट करके यह से अटाईए तो ड्राइबर ने कहा कि सरी चालू नहीं होती आप थोड़ा धक्का लगा दे तो मैंने धक्का लगा करके उसको खंडवा जिली के आदिवासी बहुल हर सूद क्षेतर में कोरुणा महमारी के चलते बड़ी संख्या में ग्रामीर बिमार हैं यहां स्वास्ते व्यवस्ताय चर्मरा गई हैं कैबिनिट मंत्री विजशा इसी क्षेतर का प्रतिने दित्व करते हैं मंत्री जीने इस जग हसा पर अधिकारियों को न केवल पटकार लगाई बल्कि दोशियों के वरुद आक्षन के लिए चिथी भी लिख डाली। कि हमें नई एंबुलेंस तद्काल दीए।